Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. देखिए, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम class9 physics का जो चैप्टर है Motion, उसके एनसीईआरटी के क्वेश्चन एंड न्यूमेरिकल्स हम डिस्कस कर रहे हैं। लास्ट लेक्चर के अंदर भी मैंने आपको कुछ क्वेश्चन एंड न्यूमेरिकल्स करवाए थे जो पेज आई थिंक 103 एंड 107 के अंदर थे। आज हम 108 से लेके 110 तक के जितने भी न्यूमेरिकल या क्वेश्चन आएंगे उन सबको हम डिस्कस करने वाले हैं, चाहे वो सोल्ड हो चाहे वो अनसोल्ड हो। और हाँ, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, और बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे सोल्ड एग्जाम्पल्स की। ये जो एग्जाम्पल्स है वो एक्चुअली बेस्ड है इक्वेशन ऑफ Motion के ऊपर। अब इक्वेशन ऑफ Motion याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने तीन इक्वेशन ऑफ Motion स्टडी किए थे, जिसमें पहला आता है v is equal to u plus a t, फिर आता है s equal to u t plus half a t square, और एक है v square minus u square equal to two a s. In equations का जो इस्तेमाल है वो न्यूमेरिकल के अकॉर्डिंगली हम अप्लाई करेंगे। बट आपको पता होना चाहिए कि जो v है हम उसको फाइनल वेलोसिटी कहते हैं, ठीक है। जो u है हम उसको इनिशियल वेलोसिटी कहते हैं, so this is initial velocity. जो हमारा a है ऑफ कोर्स वो एक्सेलरेशन हो गया, एंड uh, s जो है वो हमारा डिस्प्लेसमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट है, t हमारा टाइम होता है। तो ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, डेरिवेशन की हुई है, बहुत कुछ किया हुआ है इसके रिलेटेड हमने। और बस यही ऐसी चीज़ है जो हमने अभी नहीं करनी, डेराइव कुछ नहीं करना, बस हमने न्यूमेरिकल एंड जो इसके क्वेश्चंस होंगे उनको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा आपका सबसे पहला क्वेश्चन। तो क्वेश्चन कहता है कि a train starts from rest. देखिए यार, रेस्ट सुन के बात समझ आनी चाहिए कि आपकी जो इनिशियल वेलोसिटी है u, वो हमारा जीरो है यहाँ पे। Attains a velocity of 72 kilometre per hour in 5 minutes. तो मतलब आपकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो है 72 किलोमीटर पर आवर। और आपने अगर मेरी पिछली वीडियो देखी तो मैंने बार बार बताया आपको कि हमें मीटर पर सेकंड में आंसर चाहिए होता है, तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दिया करो। एंड uh, ये जाएगा 4 के साथ, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी मीटर पर सेकंड आपका यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी आपको मिल जाती है। Initial velocity zero, final velocity ये रही। टाइम की बात करें तो 5 मिनट का टाइम है, और फिर वही बात ऐसा यूनिट के अंदर सेकंड्स में होता है, तो फाइव इंटू सिक्सटी कर दूंगा और 300 सेकंड्स हमें हमें मिल जाता है।
सो पहला पार्ट कह रहा है कि यार मुझे एक्सेलरेशन पता करके दो। देखो मेरे को v दिया है, u दिया है, t दिया है, तो v is equal to u plus A T का इस्तेमाल करूंगा। फाइनल वेलोसिटी आपकी हो जाएगी 20, इनिशियल वेलोसिटी 0, एक्सेलरेशन मुझे पता करना है और टाइम है 300 सेकंड्स का, तो एक्सेलरेशन आ जाएगा 20 अपॉन थ्री हंड्रेड, तो कट के आ जाएगा one by fifteen metre per second square. तो इस तरीके से आप अपना जो पहला न्यूमेरिकल है, या मतलब ये जो सॉल्ड एग्जाम्पल का जो पहला पार्ट है वो आप कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में कहता है कि the distance travel by the train for attaining this velocity, distance travel by a train. So देखिए यार, फाइंड मुझे एस करना है, ठीक है, टाइम मुझे दिया हुआ है, यू भी मुझे पता है, एक्सेलरेशन मैं ऑलरेडी निकाल चुका हूँ। तो बेस्ट तरीका क्या है इसको करने का, ये वाला s equal to U T plus half A T square लगाने का। यू ज़ीरो है, देखो हमने ऑलरेडी यहाँ पे, देखो यहाँ पे पीछे मैंने बताया था यू आपका क्या है, ज़ीरो है। अगर यू ज़ीरो है यहाँ पे तो ये वाला फैक्टर तो वैसे ही ख़त्म हो गया, तो s इक्वल टू क्या आ जाएगा, हाफ इंटू ए है वन बाई फिफ्टीन अभी किया था, और टाइम था मेरा थर्टी, थर्टी डिस्टेंस ट्रेवल ना, हाँ ठीक है, तो थ्री हंड्रेड का स्क्वायर मतलब थ्री हंड्रेड इंटू थ्री हंड्रेड यहाँ पे आएगा मेरे पास। तो फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी होते हैं, थर्टी से थ्री हंड्रेड काटूंगा तो कटेगा तो टेन, मतलब ये टेन आ जाएगा। तो एस आ जाएगा मेरे पास थ्री हंड्रेड मीटर और थ्री किलोमीटर। तो इस तरीके से आपने ये वाला न्यूमेरिकल जो है वो सॉल्व करना। देखो आपकी बुक के अंदर जो दिया हुआ है उन्होंने थोड़ा उससे अलग किया है, जानबूझ के किया ताकि आपको समझ में आया कि किसी भी फॉर्मूले से हम चाहे अपना आंसर निकाल सकते हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं होती इसके अंदर, ठीक है। चलिए बात करते हैं हम अपने, अपने नेक्स्ट न्यूमेरिकल की। तो ये आपका नेक्स्ट न्यूमेरिकल यहाँ पे आ गया। सो, कहता है कि a car accelerate uniformly from 18 kilometre per hour to 36 kilometre hour in 5 seconds. तो सबसे पहले तो फिर से वही बात कि मुझे इनिशियल वेलोसिटी कितना दिया हुआ है, इनिशियल वेलोसिटी हम u से रिप्रेजेंट करते हैं, 18 किलोमीटर पर आवर है, फाइव बाई एटीन से मैं उसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। एक सेकेंड मैं आपको बताता हूं मुझे क्या करना है, पहले मैं इसको हटा दूं। So that would be 18 into five by eighteen metre per second, so that will give me 5 metre per second of course, ठीक है। उसके बाद मुझे फाइनल वेलोसिटी कितनी दी हुई है, फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी हम v से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो ऐसे करेंगे तो नंबर पूरे आते हैं, 36 किलोमीटर पर आवर, तो 36 को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव बाई एटीन के साथ, एटीन टू ज़ा, ठीक है, तो जिसकी वजह से 10 मीटर पर सेकेंड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब पहले उसने क्या मांगा, कहते हैं यार मुझे एक्सेलरेशन पता करके दो, v पता है, u पता है और टाइम भी है यहाँ पे दिया हुआ। टाइम कितना दिया हुआ है यार, टाइम t दिया हुआ है 5 सेकेंड्स का। तो बस v is equal to u plus A T में लगाऊंगा, 10 is equal to 5 plus a into 5, तो ये 5 इधर जाएगा, so that will be 10 minus 5 will give 5 is equal to a into 5, so that means a is equal to 5 upon 5 give you 1 metre per second square. तो इस तरीके से आप अपनी एक्सेलरेशन को कैलकुलेट कर लोगे। नेक्स्ट पार्ट में बोलता है कि यार मुझे डिस्टेंस कैलकुलेट करके दो, ठीक है, क्या कैलकुलेट करना है, डिस्टेंस मुझे कैलकुलेट करना है, मतलब एस जो है ये मुझे कैलकुलेट करना है। फॉर्मूला मैंने बताया हुआ है S equal to U T plus half A T square में लगा दूंगा। देखो इनिशियल वेलोसिटी u जो है वो 5 मीटर पर सेकंड ऑलरेडी है और ए मेरा 1 है, तो s equal to 5 into time जो है वो मेरा 5 है plus half into 1 into 5 into 5, क्योंकि 5 का स्क्वायर करेंगे तो 5 इंटू 5 आएगा, तो ये 25 आ गया, ये आगे 25 बाई 2 तो 12.5 होता है, तो 37.5 मीटर एग्जैक्ट आपको आंसर मिल जाएगा। सो आई होप आप अच्छी तरह समझ गए होंगे किस तरह से आपने ये वाले, ये वाला मतलब बेसिकली जो न्यूमेरिकल था वो अपना कंप्लीट करना था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे न्यूमेरिकल नंबर, एग्जाम्पल नंबर 8.7 की। अब एग्जाम्पल 8.7 में कहता है a brakes applies to a car produce an acceleration of 6 metre per second in the opposite direction of the motion. अब क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि एक्सेलरेशन एक्ट कर रहा है in the opposite direction of acceleration, तो इसका मतलब है कि आपको रिटार्डेशन दी हुई है, मतलब नेगेटिव एक्सेलरेशन दी हुई है, तो माइनस सिक्स मीटर पर सेकंड में सेकंड स्क्वायर में कंसिडर करूंगा। फिर वो कहता है कि if the car takes 2 second to stop, तो टाइम ये 2 सेकंड का मेरे को दिया है, एंड स्टॉप का मतलब क्या हुआ, स्टॉप का मतलब ये है कि जो फाइनल वेलोसिटी है, let me clear it for you, that is stop means जो यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी है जिसको हम v से रिप्रेजेंट करते हैं वो हमारा जीरो होगा। So calculate the distance it travels during this time, बहुत इजी है। सो, सबसे पहले हमें एक्सेलरेशन दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, फाइनल वेलोसिटी दिया हुआ है मेरे को, और डिस्टेंस कैलकुलेट करने की यहाँ पे बात कर रहा है।
इसको ऐसे सिंपल तरीके से नहीं निकाल सकते। रीज़न बताता हूँ क्या है कि सबसे पहले ना मुझे यहाँ से इनिशियल वेलोसिटी कैलकुलेट करनी पड़ेगी, क्योंकि देखो क्या है ना कि अगर मैं s equal to U T plus half A T square लगाता भी हूँ तो टाइम मुझे पता है, a मान लो पता है, बट u नहीं पता। और इवन अगर मैं v square minus U square equal to two A S भी लगाऊंगा तो भी मुझे u नहीं पता, तो मैं ये नहीं अप्लाई कर सकता। तो u कैसे पता लगेगा? तो u पता करने के लिए सबसे पहला स्टेप हम क्या करेंगे, हम अप्लाई करेंगे v is equal to U plus A T वाले कॉन्सेप्ट को। Zero equal to U minus six, क्योंकि a माइनस है ना, माइनस सिक्स है, इंटू टी, टी कितना है, टू है, तो u मेरे पास ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड मुझे मिल जाएगा। तो u मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे आ चुका है, ठीक है, u मेरे पास आ चुका है। अब u मेरे पास है तो मैं कोई भी फॉर्मूला अप्लाई करके इन दोनों में से अपने डिस्प्लेसमेंट को कैलकुलेट कर सकता हूँ। मैं s वाला ही यूज कर लेता हूँ, ठीक है। सो देखिए s equal to U T plus half A T square का फॉर्मूला मैं यूज करूंगा। U मेरा ट्वेल्व है, मैं ऑलरेडी पता कर चुका हूँ, ठीक है। टाइम मेरा टू था और प्लस हाफ इंटू जो एक्सेलरेशन नहीं है वो माइनस सिक्स है, इंटू टी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर आप यहाँ पे कर देंगे। सो दिस वुड बी ट्वेंटी फोर और छः से कटा तीन, तीन और चार चौदह बारह, माइनस बारह, मतलब आपका आंसर ट्वेल्व मीटर आपको मिल जाएगा। तो मतलब ये कि बारह मीटर डिस्टेंस चलने के बाद जो आपका बाइक है वो स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपने ये वाला जो न्यूमेरिकल था उसको सॉल्व करना था। सो आई होप आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा किस तरीके से आपने ऐसे वाले जो न्यूमेरिकल हैं उनको सॉल्व करना था। चलिए अब हम बात करेंगे पेज वन ज़ीरो नाइन से वन ज़ीरो टेन के अंदर के अनसोल्ड न्यूमेरिकल्स या क्वेश्चंस की, ठीक है। एंड, uh, चलिए शुरू करते जल्दी जल्दी खत्म होगा तभी आपका। तो सबसे पहले तो यही आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन। अब क्वेश्चन नंबर वन के अंदर क्या बोलता है, ध्यान से इसको रीड करेंगे। कहता है कि a bus starts from rest, rest से स्टार्ट कर रहा है, तो मतलब उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है जिसको हम u से रिप्रेजेंट करते हैं वो हमारा जीरो होगा। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन दिया हुआ है, सो एक्सेलरेशन a जो है वो zero point one, अ, मीटर पर सेकंड स्क्वायर मेरे को दिया हुआ है, और यहाँ पे जो टाइम है वो दो मिनट का टाइम है, तो दो मिनट आपको पता है सेकंड में होना चाहिए, तो टू इंटू में सिक्सटी कर दूंगा, वन ट्वेंटी सेकंड्स में मेरे को ये मिल जाएगा।
सो, सबसे पहला जो सवाल पूछा गया वो यही है कि यार जो स्पीड एक्वायर कर रहा है आप उसको कैलकुलेट करके मेरे को दे दीजिए। जो स्पीड है वो मुझे कैलकुलेट करके दे दीजिए। बहुत आसान है, v is equal to u plus A T मैं लगाऊंगा और v कैलकुलेट मुझे करना है, u मेरा जीरो है प्लस a मेरा 0.1 आएगा यहाँ पे, इंटू 120 में कर दूंगा, सॉल्व करके 12 मीटर पर सेकंड आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो इस तरीके से तो आपने अपना जो ए पार्ट है वो कंप्लीट करना था। बात है बी पार्ट की। अब बी पार्ट में कहता है द डिस्टेंस ट्रेवल। अब डिस्टेंस के लिए फॉर्मूला मैंने आपको बताया ही है कि U T plus half A T square आप लगा सकते हो इस केस में, और यहाँ लगाना बनता भी है क्योंकि यू तो जीरो ही है, तो जीरो इंटू टी करेंगे तो खत्म ही हो जाएगा, plus half into A acceleration zero point one की है, और टाइम जो है वो मेरा टू मिनट्स जिसको वन ट्वेंटी सेकेंड में कर चुका हूँ, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी का होल स्क्वायर यहाँ पे आ जाएगा। बस आपने इसको सत्तर इकहत्तर सात पॉइंट दो सेवेंटी टू, ठीक है, तो इसको सॉल्व करके आपको सेवन ट्वेंटी मीटर आपको आपका आंसर मिल जाता है। तो बस इस तरीके से आपने इसको सॉल्व करना था एंड आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू में भागते हैं अब हम। ओके, सो क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है, कहता है a train is travelling at the speed of, at the speed of मतलब इनिशियल है ये आपका, तो इनिशियल वेलोसिटी, वेलोसिटी हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, वो 90 किलोमीटर पर आवर है बेटा आपका, पहली बात तो। और अब शायद मुझे बार बार बताना नहीं पड़ेगा कि अगर आपका किलोमीटर पर आवर में तो हम क्या करेंगे, उसको कन्वर्ट करेंगे मीटर पर सेकंड में, तो 90 into five by eighteen metre per second, so answer 25 metre per second आपको मिल जाएगा। तो ब्रेक्स लगाई गई हैं और ब्रेक्स लगाने के बाद अब जो उसकी एक्सेलरेशन यूज हुई वो minus zero point five metre per second square है, तो रिटार्डेशन दी हुई है। कम्स टू रेस्ट बोल रहा है तो जीरो हो जाएगा और आपसे पूछा जा रहा है कितनी दूर जाके रुकेगा, सब कुछ दिया हुआ है, यू दिया है, ए दिया है, फाइनल वेलोसिटी जीरो दी हुई है। ये काम करते हैं, दूसरा यूज करते हैं, टाइम तो नहीं दिया ना इसमें, टाइम नहीं दिया है इसलिए हम v square minus u square equal to two A S वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। जीरो का स्क्वायर माइनस यू मतलब ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर जो सिक्स ट्वेंटी फाइव होता है आपका, टू इंटू ए आ जाएगा माइनस जीरो पॉइंट फाइव जो कि आपका माइनस वन बन जाएगा, साथ में डिस्प्लेसमेंट क्या है आपकी एस आ जाएगी। तो minus six twenty five is equal to minus one into S, तो आप देख सकते हो बेटा जो एस है वो आपके पास सिक्स ट्वेंटी फाइव मीटर्स आपको डायरेक्ट मिल जाता है।
ठीक है, तो इसमें टाइम नहीं था इसलिए मैंने ये वाला फॉर्मूला यूज किया है। तो याद रखिए बेटा कौन सा फॉर्मूला हमें कब यूज करना है, इसके समझ होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कैसे आएगा, न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करके। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे अपने न्यूमेरिकल नंबर थ्री की। ठीक है, अब न्यूमेरिकल नंबर थ्री में कहता है a trolley while going down an inclined plane has an acceleration of 2 centimeter per second, so what will be the velocity, uh, its velocity 3 second after the after the start. So देखिए इसको कैसे करेंगे। पहली बात, जो इसमें एक्सेलरेशन दी गई है वो 2 सेंटीमीटर पर सेकंड का है, टाइम मेरे को दी हुई है 3 सेकंड का, आफ्टर द स्टार्ट बोल दिया तो यू आपका 0 है। So v is equal to u plus a t लगाऊंगा, u आपका 0 है, a आपका 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड है और टाइम आपका 3 सेकेंड है। सेकेंड से सेकेंड कटेगा, आंसर आएगा 6 सेंटीमीटर। तो अगर आप मीटर में कैलकुलेट करना चाहते हो इस चीज़ को तो डिवाइड बाय 100 करेंगे, मीटर में आ जाएगा, तो 0.06 मीटर आपका exact answer in metre per second, sorry. यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ हुई है मुझसे, हाँ जी हुई है, ये स्क्वायर था, ये स्क्वायर था एंड सेंटीमीटर पर स्क्वायर था, ये मीटर पर सेकंड अपना आ जाएगा अगर आप उसको डिवाइड बाय, अब ठीक है ये बिल्कुल ये रहा। तो इस तरीके से आपने इस क्वेश्चन को या इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करना था। चलिए अब हम बात करते हैं न्यूमेरिकल नंबर 4 की। A racing car has a uniform acceleration of 4 meter per second square. So what distance will it cover in 10 second uh, after start? यार बहुत आसान है फिर से। uh, देखिए आपको फ्रॉम आफ्टर स्टार्ट बोला है तो यू तो आपका जीरो ही हो गया, पहली बात तो यहीं पे। टाइम आपको 10 सेकंड्स का दिया हुआ है, एक्सेलरेशन आपके पास 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दी हुई है, डिस्टेंस बोल रहा है, टाइम दिया है, एक्सेलरेशन दिया है, यू दिया है, बताने की भी जरूरत नहीं लगेगी अब तो। आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला अप्लाई करें। So S equal to U zero into time ten plus half into acceleration four into ten का स्क्वायर, ये इससे कट के टू हो जाएगा, टेन इंटू जीरो जीरो ही हो गया, तो टू इंटू हंड्रेड बनेगा टू हंड्रेड मीटर। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला जो आपका न्यूमेरिकल था ये सॉल्व करना था। ठीक है, चलिए फाइनली अब आपको लेके चलता हूं आपके अपने आखिरी न्यूमेरिकल की तरफ। ठीक है, चलिए अब देखिए ध्यान से। A stone is thrown in the vertical upward direction. देखिए एक स्टोन है उसको ऊपर की तरफ फेंका गया है एंड इनिशियल वेलोसिटी इस केस में हम यूज करेंगे 5 मीटर पर सेकेंड की। If the acceleration of stone during its motion is 10 metre per second in the downward direction. देखिए बॉडी जिस तरह मूव करती है अगर एक्सेलरेशन उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में हो तो हम नेगेटिव एक्सेलरेशन लेते हैं। तो एक्सेलरेशन नीचे की तरफ है, दैट इज ten metre per second square, but क्योंकि ये नीचे की तरफ है इसलिए मैं ए नेगेटिव लूंगा यहाँ पे, ठीक है। So what will be the height attained by the stone and how much time will it take to reach there? बहुत ही आसान है, यहां से यहां तक पहुंचने में उसको कितना टाइम लगता है, हाईएस्ट पॉइंट पे जाने में कितना टाइम लगता है और हाइट कितनी अटेन करता है, ये बोल रहे हैं मेरे को। सो देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहली बात हम इस्तेमाल करेंगे यहां पर, वेलोसिटी जीरो हो जाती है ना आपकी, टाइम तो वहीं पे है ही है, ठीक है। ओके, सो पहली बात आपको ये जानना पड़ेगा कि हमारे पास जो सबसे what will be the height attained by the stone and height attained by the stone. Okay, अगर मुझे हाइट ये h पता करनी है तो मतलब सबसे टॉप मोस्ट हाइट होगी बेटा ये आपकी, इससे ऊपर नहीं जा सकता। जैसे जैसे स्टोन आपका ऊपर जाएगा, इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एक्सेलरेशन एक्ट होने की वजह से एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर वो एक या मतलब मोमेंटेरली थोड़े टाइम के लिए रुक जाता है, और वो होती है इसकी final velocity that is equal to zero. तो जब फाइनल वेलोसिटी जीरो होगी तो मतलब ये कि अब इससे ऊपर ये स्टोन नहीं जा सकता और वही आपकी मैक्सिमम हाइट जो है वो ये अटेन करता है। तो हाइट अटेन जो हम कर रहे हैं वो एच है सपोज, जो हमने पता करना है इसके अंदर। फाइनल वेलोसिटी जीरो है, यू हमारी फाइव मीटर पर सेकंड में लूंगा, लेकिन एक्सेलरेशन में लूंगा minus ten metre per second square. Formula बहुत आसान है वैसे तो, हम यूज करेंगे v square minus u square equal to two A S वाला। इसको मैं थोड़ा सा मैनिपुलेट कर देता हूँ, मतलब एस की जगह पे एच आ जाएगा यहाँ पे, चलो एक ही बात है। V zero है तो जीरो का स्क्वायर माइनस यू मतलब फाइव का स्क्वायर जो कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, इंटू टू इंटू ए आ जाएगा माइनस टेन, और साथ में आ जाएगा आपके पास यहाँ पे एच, जो हाइट मुझे कैलकुलेट करनी है। हाइट जो है वो आ जाएगा minus twenty five divided by twenty with minus sign cut जाएगा। So twenty five upon twenty, twenty five by two करेंगे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आता है, डिवाइड बाय टेन तो वन पॉइंट टू फाइव मीटर आपको आपकी यहाँ पे हाइट मिल जाती है। तो इस तरीके से आपने ये वाला न्यूमेरिकल अपना या ये वाला पार्ट आपने सॉल्व करना था। अब वो कह रहा है कि यार कितना टाइम लगेगा उसको नीचे से ऊपर तक पहुंचने में। बहुत ही ज़्यादा आसान है यार आपका। बी पार्ट की बात कर रहा हूँ, मतलब सेकंड पार्ट की बात कर रहा हूँ, इसकी बात कर रहा हूँ। देखिए वी स्क्वायर माइनस नहीं, v square minus u square कुछ करने की जरूरत नहीं हमें। हम क्या करेंगे, सीधा गाएंगे v is equal to u plus a t, क्योंकि जो टाइम चाहिए ना, टाइम मिल जाएगा यहाँ से। सो वी तो जीरो ही है, इनिशियल मेरा फाइव था और इनिशियल फाइव था मेरा, लेकिन अगर एक्सेलरेशन की बात करूँ तो मैं माइनस टेन पुट करूँगा वहाँ पे, और टाइम मेरा टी है। सो टी जो आ जाएगा मेरे पास आ जाएगा, अच्छा ये उधर जाएगा तो टेन टी यहाँ आ जाएगा, प्लस हो जाएगा, यहाँ फाइव रहेगा। T will be five upon ten, answer है जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स। तो बस आ, ये है आपके इस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल का आंसर। आई होप आपको ये सब समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने आ, आ, कुछ जो इक्वेशन ऑफ मोशंस के न्यूमेरिकल्स हैं, या सोल्ड कह लो या अनसोल्ड कह लो, वो सारे के सारे हमने डिस्कस कर लिए हैं। एंड आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि किस न्यूमेरिकल में कैसे फॉर्मूले अप्लाई करके हम अपने इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। न्यूमेरिकल सॉल्व करने बहुत ही आसान होते हैं। आपको बस एक तो फॉर्मूले की समझ आनी बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो वो न्यूमेरिकल जो है वो एक्चुअली मैं डिमांड क्या कर रहा है एंड uh, क्या क्या दिया हुआ है, एंड उनके बेसिस पे चेक कर लो। तीन तो फॉर्मूले यार, अगर टाइम दिया है तो मतलब v square minus u square equal to S लगाने की जरूरत नहीं है, आप बाकी दो में लगाओ। अगर टाइम नहीं दिया तो आपको v square minus u square equal to two A S लगाना पड़ेगा। तो बहुत सिंपल सिंपल सी बातें होती हैं। अगर स्टार्ट हो रहा है तो यू को जीरो लो, अगर एंड हो रहा है तो वी को जीरो लो। तो इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रख के आप अपने न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.